हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे class 12 Biology में चैप्टर नंबर 9 का पार्ट सेकंड। अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस कार्ड पर क्लिक करके उसे विजिट कर सकते हैं। आज के वीडियो में अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं जो कि बेसिकली क्या है, Plant Breeding. तो देखो Plant Breeding क्या है, ये एक तरह की साइंस है जिसमें अपन क्या करते हैं, प्लांट के जो ट्रेट्स होते हैं उनको इस तरीके से मॉडिफाई करते हैं जो अपने लिए यूजफुल हो। जैसे कि उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ा दी, डिजीज रेजिस्टेंस को क्या कर दिया, बढ़ा दिया, या फिर पैथोजन के टुवर्ड्स में जो रेजिस्टेंस है वो डिजीज रेजिस्टेंस पे हो गया, जैसे पेस्ट और इंसेक्ट रेजिस्टेंस है वो बढ़ा दिया, उसमें न्यूट्रिएंट क्वालिटी जो है वो बढ़ा दी। ये सब जिसमें करेंगे वो Plant Breeding हो जाएगा। तो Plant Breeding is the science of changing the traits of plant in order to create a desired variety. Upon plant की कोई नई वैरायटी चाहते हैं और that are better suited for cultivation, जिसकी आसानी से कल्टीवेशन की जा सके, गिव बेटर यील्ड, ज्यादा प्रोडक्टिविटी हो, डिजीज रेजिस्टेंट हो। Plant Breeding जो है वो जेनेटिक इंप्रूवमेंट है किसी पर्टिकुलर प्लांट का। अब एक Plant Breeding के क्या-क्या स्टेप होते हैं वो अपन देखते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है collection of germ plasm. Basically अगर अपन को किसी एक पर्टिकुलर प्लांट का जर्म प्लाज्म कलेक्ट करना है तो उसकी जितनी भी वाइल्ड वैरायटी है उनको कलेक्ट करेंगे, उनके सीड कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, या फिर अपन प्लांट भी कलेक्ट कर सकते हैं। तो जितनी भी उसकी वाइल्ड वैरायटी है, जितनी भी उसकी सब वैरायटी है, जितनी भी उसकी और कोई रिलेटेड स्पीसीज है, रिलेटिव्स है, उन सब का कलेक्शन करना है। तो द एंटायर कलेक्शन, अब इस कलेक्शन में प्लांट भी कलेक्ट कर सकते हैं, सीड भी, having all the diverse allele of all gene. जितनी भी एक पर्टिकुलर करेक्टर के लिए जितनी भी जीन्स, जितनी भी एलील्स होती हैं, चाहे जितने भी तरह के ऑर्गेनिज्म, उन सबको अपन क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। In a given crop is called germ plasm collection. इसे अपन क्या कहेंगे, जर्म प्लाज्म कलेक्शन कहेंगे। A good germ plasm collection is essential for a successful breeding. अगर अपन सारी वैरायटी कलेक्ट कर पाएंगे तो ही अपन चूज कर पाएंगे उसमें से कौन सा डिजायर्ड ट्रेट है। तो Plant Breeding की जो सक्सेसफुलनेस है वो पहले स्टेप पे डिपेंड करेगी। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, जर्म प्लाज्म इज इवोल्यूएट, मतलब जितने प्लांट कलेक्ट हुए उसे अपन क्या करेंगे, वन बाय वन उनके करेक्टर को आइडेंटिफाई करेंगे और फिर देखेंगे क्या इनसे वो डिजायर्ड कॉम्बिनेशन मिल सकते हैं या नहीं मिल सकते। These plant used in next step. और जिन प्लांट को या जिन पेरेंट को या जिन कॉम्बिनेशन ऑफ प्लांट को अपन को लगता है कि इनके बीच में क्रॉस करवाने पर, हाइब्रिडाइजेशन कराने पर या और किसी टेक्निक करने पर अपन को डिजायर्ड करेक्टर मिलेंगे, उनका सिलेक्शन किया जाता है।
फिर अपन क्या कराएंगे, क्रॉस हाइब्रिडाइज कराएंगे। By this we obtain hybrid that are genetically combine the desire character in one plant. दो अलग-अलग प्लांट चूज कर लेंगे सेकंड स्टेप में, जिनकी अपन वैरायटी मिक्स करना चाहते हैं। जैसे कि मान लो एक प्लांट ऐसा है जिसकी यील्ड ज्यादा है और एक प्लांट ऐसा है जो डिजीज रेजिस्टेंट है, तो अपन दोनों के बीच में क्रॉस करवाएंगे और एक नया प्लांट बनाना चाहते हैं जो ज्यादा डिजीज के टूवर्ड्स में रेजिस्टेंट भी दे और उसकी यील्ड या प्रोडक्टिविटी भी क्या हो, ज्यादा हो। ये अपन कैसे करेंगे, उन दोनों के बीच में क्रॉस करवा कर। Fourth, selection and testing of superior combination. जब वो नई ऑफ स्प्रिंग आएगी जिसे अपन हाइब्रिड ऑफ स्प्रिंग कहेंगे, उनमें से अपन उन हाइब्रिड ऑफ स्प्रिंग को सेलेक्ट करेंगे जिसमें डिजायर करेक्टर है। जरूरी नहीं हमेशा हाइब्रिडाइजेशन कराने से वैसे करेक्टर मिक्स हो जाए। These step yield plant that are superior to both parent. और जिन प्लांट को अपन चूज कर लेंगे, अपन चूज किन को करेंगे, जो सुपीरियर होंगे दोनों ही पेरेंट से। अब इस प्लांट पे अपन सेल्फ पॉलिनेशन कराएंगे और बार-बार सेल्फ पॉलिनेशन करवाते जाएंगे जब तक कि वो कैसा ना हो जाए, होमोजाइगस ना हो जाए, ताकि आने वाली ऑफ स्प्रिंग में या आगे आने वाली जनरेशन में वो करेक्टर लॉस्ट ना हो, सेग्रीगेट ना हो। नेक्स्ट है testing, release and commercialisation. The newly selected line are evaluate for the their yield and desired character. एक बार जो अपन ने प्लांट चूज कर लिए, जो हाइब्रिड में से प्लांट चूज किए थे, उनको एक बार वापस ग्रो करवा के चेक करेंगे या उनसे जो भी चीज अपन को करवानी है वो करवा के चेक करेंगे कि सच में वैसे करेक्टर इसमें है या नहीं है। It is done by growing them in a research field and recording the performance. Now the testing is done in farmer field. फिर रिसर्च फील्ड के बाद में ये कहां किया जाएगा, farmer field for 3 season, अलग-अलग तरह की सीजन में, for several location of country, country की अलग-अलग लोकेशन में, ताकि अलग-अलग क्लाइमेट, अलग-अलग कंडीशन में वो सेम रिजल्ट दे रहा है या नहीं दे रहा। मटेरियल इज इवोल्यूट और फिर उसे कंपेयर किया जाता है पहले से जो अवेलेबल क्रॉप है उससे, देखते हैं कि वो सुपीरियर है या नहीं। तो ये मेथड होते हैं किसके, Plant Breeding के। एक अपनी बुक में डेटा दे रखा है कि इन इंडिया ICAR, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, Indian Council of Agriculture and Research, जो कि क्या है, न्यू दिल्ली में, के कैरीज आउट इवोल्यूशन, जो ये पीछे की चेकिंग है वो सब वो करती है। Now these release for commercialisation, और फिर उसे कमर्शियल क्रॉप के फॉर्म में रिलीज कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये था अपना कि Plant Breeding क्या होता है और Plant Breeding के क्या-क्या स्टेप होते हैं। एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आगे लेते हैं और देखते हैं कि character which breeders want to improve, कि Plant Breeding से कौन से करेक्टर ब्रीडर्स जो होते हैं, प्लांट ब्रीडर्स जो होते हैं वो इंप्रूव करना चाहते हैं। पहला है कि क्रॉप की प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं, क्वालिटी बढ़ाना चाहते हैं, उसमें न्यूट्रिशन क्वालिटी बढ़ाना चाहते हैं, increase tolerance to environmental stress, जो भी एनवायरमेंटल स्ट्रेस होता है जैसे चेंज इन टेम्परेचर, वाटर की कमी या वाटर ज्यादा आ जाए, मतलब जो भी फिजिकल फैक्टर होते हैं जो कम ज्यादा होने से प्रॉब्लम हो सकती है, उनके टूवर्ड्स में वो कितना रेजिस्टेंट है, कितना फ्लक्चुएशन सहन कर सकता है, वो बढ़ाना चाहते हैं। रेजिस्टेंस टू पैथोजन, पैथोजन जो बीमारी फैलाने वाले जो पैथोजन है उनके टूवर्ड्स में कितना रेजिस्टेंट है, वो रेजिस्टेंस बढ़ाना चाहते हैं, या फिर इंसेक्ट और पेस्ट के टूवर्ड्स में रेजिस्टेंस बढ़ाना चाहते हैं। अब नेक्स्ट है कि इन मिड नाइनटीन सिक्सटीज, जो अपने इंडिया में नाइनटीन सिक्सटीज के आसपास क्या की गई, several high yielding variety of wheat and rice obtain की गई। मतलब ऐसी नई Plant Breeding से वीट और राइस की ऐसी वैरायटी बनाई गई जिनकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा थी, और इनकी वजह से एक ड्रामेटिक इंक्रीज हुआ किसके अंदर, Food Production के अंदर अपनी कंट्री में। मतलब प्लांट जो है बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या करने लगे, प्रोडक्टिविटी देने लगे, और इसको अपन ने क्या बोला, ग्रीन रिवॉल्यूशन। ठीक है, example of improve variety, improve variety के कुछ एग्जाम्पल बताने हैं। तो पहला है नॉर्मन ई बोरलॉग, जो है उन्होंने international centre for wheat and maize improvement, जो कि कहां पर है, मैक्सिको में, वहां पर सेमी ड्राफ्ट वीट की वैरायटी अवेलेबल करवाई। देखो जो ड्राफ्ट वैरायटी होती है वो जल्दी क्या करती है, सीड बनाती है, मतलब पहले फ्रूट बनाएगी फिर जल्दी सीड बनाती है और ज़्यादा ग्रो नहीं करती, उससे पहले ही ऐसा, मतलब उसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है। तो इन्होंने, अ, किसने प्रोड्यूस की थी, नॉर्मल, नॉर्मन ई बोरलॉग ने। कहाँ पर प्रोड्यूस की, international centre for wheat and maize, जो ये कहाँ पर है, रिसर्च सेंटर मैक्सिको में। और किसकी वैरायटी ऑब्टेन की थी, वीट की। कैसी वैरायटी बनाई, semi dwarf variety. In 1963 India में भी बनाई गई सोनालिका, कल्याण सोना, जो कि high yield and disease resistant variety थी, और इसको फिर पूरे इंडिया में क्या किया गया, डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तीसरा पॉइंट है semi dwarf rice variety develop की गई, ठीक है, और वो किससे बनाई गई थी, I R eight और टाई चुंग नेटिव फर्स्ट। और ये I R eight कहाँ की वैरायटी थी, फिलीपींस की, और ये कहाँ की थी, ताइवान की। एक फुल फॉर्म दे रखी है I R R I, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि कहाँ पर है, फिलीपींस में। तो इन दो वैरायटी को मिक्स करके एक राइस की नई एडवांस वैरायटी बनाई गई।
जया, रत्ना, ये भी क्या है, राइस की मतलब अच्छी वेराइटीज है जो क्या इंडिया में डेवलप की गई थी, ठीक है। शुगर केन के केस में भी इंडिया में एक वैरायटी बनाई और ये पूरा क्रॉस दे रखा है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है आप लोगों के लिए। देखो क्या दे रखा है, एक सैक्रम बारबेरी और सैक्रम एस डॉट मतलब सैक्रम ऑफिसिनेरम। अब इसकी क्या खासियत है कि ये एबिलिटी करती है नॉर्थ एरिया में ग्रो करने की, लेकिन इसमें शुगर यील्ड जो होती है वो कम होती है, प्रोडक्टिविटी कम होती है और शुगर की कंटेंट कम होती है। एक दूसरी है सैक्रम ऑफिसिनेरम, इसमें थिकर स्टेम होता है, मतलब हाई शुगर क्वांटिटी होती है और ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होती है, लेकिन ये नॉर्थ में अच्छे से ग्रो नहीं कर पाती। तो फिर इन दोनों को मिक्स करके एक हाइब्रिड बनाया जो नॉर्थ एरिया में आसानी से ग्रो भी करे और उसमें शुगर की क्वांटिटी भी क्या हो, ज़्यादा हो। ऐसे कैसे मेज, जवार, बाजरा, इनकी भी बहुत सारी एडवांस वैरायटी क्या की गई, डेवलप की गई। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जो आपको पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आपको ये पूछा जा सकता है कि वीट की हाई यील्ड वैरायटी के नाम बताओ, जैसे सोनालिका, कल्याण सोना। राइस की बताओ जया और रत्ना। शुगर कैन का एक एग्जाम्पल बताओ तो ये लिख सकते हैं, ठीक है। आ, ये अपन को पूछ सकते हैं I R R I की फुल फॉर्म क्या है, कहाँ पर है, ठीक है। नॉर्मन ई बोरलॉग जो थे वो उन्होंने कहाँ पर रिसर्च किए थे, तो कहाँ पर किए, मैक्सिको के रिसर्च सेंटर में, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो आपके पूछे जा सकते हैं, तो एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को और आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट अपना टॉपिक है plant breeding for disease resistance. तो देखो इसमें क्या दे रखा है बुक में कि फंगस, बैक्टीरिया और वायरल पैथोजन की वजह से जो प्रोडक्टिविटी होती है वो करीब 20 टू 30% क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है। तो प्लांट ब्रीडर क्या करना चाहते हैं, Plant Breeding करवाते हैं डिजीज रेजिस्टेंस के लिए। और इससे क्या क्या फायदे हैं, दो फायदे हैं। एक तो नाम से ही क्लियर है कि ऐसी ब्रीड बनेगी जो रेजिस्टेंट हो किसके टूवर्ड्स में, पैथोजन के टूवर्ड्स में। लेकिन दूसरा फायदा है, ऐसी अगर डिजीज रेजिस्टेंस वेराइटी होगी तो अपन को जो केमिकल इस्तेमाल करते हैं, फंगिसाइड, बैक्टीरियल साइड्स, जो बैक्टीरिया और फंगस को मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उनके ऊपर डिपेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। क्या मेथड इस्तेमाल करेंगे, तो पहला तरीका है कन्वेंशनल ब्रीडिंग, जैसा कि हमेशा करते आ रहे हैं। अभी अपन ने पढ़ा था कि Plant Breeding के क्या स्टेप होते हैं, जो 1 2 3 4 5 जो स्टेप थे वो स्टेप फॉलो करेंगे और क्या कराएंगे, Plant Breeding करवाएंगे। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, इस वाले के लिए मुझे एक ऐसा प्लांट चाहिए जो कि क्या हो, डिजीज रेजिस्टेंस हो। फिर मैं क्या करूंगा, दूसरे प्लांट का इसके साथ क्रॉस कराऊंगा और उम्मीद करूंगा कि जो हाइब्रिड बनेगा वो भी डिजीज रेजिस्टेंट हो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हर बार ऐसा डिजीज रेजिस्टेंट वैरायटी मिलना मुश्किल होता है। It is very difficult to find disease resistant variety and there is a limited number of disease resistant variety.
तो फिर क्या किया जाए, क्यों ना जो पहले से जो प्लांट है जिसमें डिजीज रेजिस्टेंस इतना नहीं है उसमें म्यूटेशन करवा के डिजीज रेजिस्टेंस बनाया जाए। तो ये दूसरा टेक्निक होती है जिसे म्यूटेशनल ब्रीडिंग कहते हैं। Mutation of existing variety with the help of chemical and radiation. और फिर क्या किया जाएगा, देख, देखेंगे, सिलेक्शन करेंगे कि किन में इस म्यूटेशन का असर सही वे में दिख रहा है, और जिनमें दिखेगा उसको अपन क्या करेंगे, फिर आगे Plant Breeding की जो डिफरेंट टेक्निक्स होती है उनको यूज करेंगे अपन, ठीक है। एग्जाम्पल दे रखा है मूंग बीन जो होती है रेजिस्टेंट होती है किसके टूवर्ड्स में, येलो मोजेक वायरस और पाउडर माइल्ड्यू, और ये किससे बनाई गई है, म्यूटेशनल ब्रीडिंग से बनाई गई है, ठीक है। अब देखो बुक में एक टेबल दे रखी है जो अपन को लर्न करनी है। हालांकि इसमें मैंने एक पॉइंट और एक्स्ट्रा नोट करवाया, ये भी आपके बुक में दे रखा है लेकिन इस टेबल में नहीं दे रखा। इस टेबल में फाइव पॉइंट ही है, नीचे थ्योरी में ये पॉइंट है। तो पहली वेराइटी लेते हैं वीट की, वीट क्रॉप की कौन सी होती है, हिमगिरी। और ये वेराइटी पर क्या होता है, लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट जो होती है वो आसानी से नहीं लगती, ठीक है। तो ये दोनों डिजीज बेसिकली फंगल डिजीज है, तो ये फंगल डिजीज के टूवर्ड्स में क्या है, रेजिस्टेंट है। दूसरी है ब्रेसिका की पूसा स्वर्णिम, और ये वाइट रस्ट के टूवर्ड्स में रेजिस्टेंस रखती है, ये भी एक फंगल रेजिस्टेंट है। फिर कॉलीफ्लावर और काउपी जो है, इन दो प्लांट की अपन वैरायटी तैयार करेंगे, ठीक है। और ये दो वैरायटी के नाम है, और ये इन डिजीज़ के टूवर्ड्स में क्या करती है, रेजिस्टेंस रखती है, और ये दोनों डिजीज जो है बैक्टीरियल रेजिस्टेंट है। फिर चिली और भिंडी, ये दो जो है इनकी ये अपने वैरायटी है, ठीक है, पूसा सदाबहार और परभानी क्रांति, ये दोनों जो है ये इन डिजीज़ के टूवर्ड्स में रेजिस्टेंट रखती है। और ये कौन सी डिजीज है, वायरल। तो ये दो क्रॉप तो हो गई फंगल रेजिस्टेंट, कौन सी, ये दोनों। ये दो जो है अपने कौन सी आ जाएगी, बैक्टीरियल रेजिस्टेंट में, और ये दो किस में आ जाएगी, वायरल रेजिस्टेंट में। भिंडी के बारे में अलग से लाइन लिखी हुई है, पहले उसका क्या नाम दे रखा है, साइंटिफिक नाम दे रखा है, फिर इसकी वैरायटी का नाम दे रखा है, और येलो मोजेक वायरस के टूवर्ड्स में ये रेजिस्टेंट होती है, ठीक है बेटा। सेकंड मोटिव होता है Plant Breeding का कि डेवलपिंग करना रेजिस्टेंस किसके टूवर्ड्स में, इंसेक्ट और पेस्ट के टूवर्ड्स में। अब इसमें कौन कौन सी है, तो पहले अपन देखते हैं कुछ फीचर्स देखते हैं। अगर प्लांट में हेरी लीव्स है तो वो रेजिस्टेंस प्रोवाइड करवाती है जैसिड्स इन कॉटन और cereal leaf beetle in wheat में, ठीक है। तो लीफ के ऊपर हेयर होंगे तो वो इन इंसेक्ट से रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाती है। कुछ प्लांट जो होते हैं उनमें पहले से स्मूथ लीव्स होती है, नेक्टरलेस होती है, जिसकी वजह से जो बॉल वॉर्म्स होते हैं वो उनके टूवर्ड्स में नहीं जाते, तो उनके टूवर्ड्स में उनमें रेजिस्टेंट है।
कुछ प्लांट के स्टेम बहुत सॉलिड होते हैं, तो जो सो फ्लाई जैसे हैं जो क्या करते हैं उनके स्टेम को खोद के उनमें से सेल सेप सक करते हैं, उनको ये अच्छा नहीं लगेगा, तो उनके टूवर्ड्स में ये रेजिस्टेंस प्रोवाइड करवाएगा। और कुछ प्लांट जो होते हैं high aspartic acid, low nitrogen और शुगर कंटेंट रखते हैं, जिससे जो आ, मतलब कुछ पर्टिकुलर इंसेक्ट उनके ऊपर नहीं ग्रो कर पाते। जैसे कि एक एग्जांपल है कि मेज के ऊपर जो स्टेम बोरर्स होते हैं वो इसकी वजह से ग्रो नहीं करते। अब अपन क्या करेंगे, Plant Breeding से ऐसी और वैरायटी बनाएंगे। जैसे कि एक दे रखा है ब्रेसिका की पूसा गौरव, और ये एफिड्स इंसेक्ट के टूवर्ड्स में रेजिस्टेंस प्रोवाइड करवाती है। ऐसे ही फ्लैट बीन्स की पूसा सैम टू, पूसा सैम थ्री और भिंडी की पूसा स्वामनी और पूसा ए फोर, ठीक है। तो ये बहुत सारी वैरायटी है और किस इंसेक्ट के टूवर्ड्स में ये भी आपको लर्न करना पड़ेगा। थोड़ा रटने का काम हो गया, लेकिन अपनी बुक में दे रखा है, इन सारे पॉइंट को अपन को याद करना है, ठीक है। तीसरा मोटिव होता है plant breeding for improvement in food quality. दोस्तों को क्या दे रखा है, एक डेटा दे रखा है कि करीब 840 मिलियंस पीपल ऐसे हैं वर्ल्ड में जिन्हें भूख मतलब खाना ही नहीं मिलता, तो इसे अपन कहेंगे हंगर, ठीक है, कि भूख मरी है। लेकिन 3 बिलियन लोग ऐसे हैं जिन्हें खाना तो मिलता है लेकिन उस खाने में किसी ना किसी चीज़ की कमी है, जैसे प्रोटीन की कमी है, विटामिन की कमी है या किसी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी है। इसे कहते हैं हिडन हंगर। मतलब हंगर के हिसाब से तो उन्हें खाना मिल रहा है लेकिन उन्हें बॉडी में वो सारी चीज़ें नहीं मिल रही जो मिलनी चाहिए, इसे क्या कहते हैं, हिडन हंगर। और इस हिडन हंगर को सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन क्या है, इसे दूर कैसे करेंगे, बायोफोर्टिफिकेशन से। अब ये क्या है, तो Plant Breeding करनी है आपको, किसके लिए करनी है, ताकि न्यूट्रिशनल क्वालिटी बढ़ाई जाए किसी पर्टिकुलर क्रॉप में, इसे बायोफोर्टिफिकेशन कहेंगे। और क्या क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं, या तो अपन उस पर्टिकुलर क्रॉप में प्रोटीन कंटेंट या प्रोटीन की क्वालिटी बढ़ाना चाहते हैं, ऑयल कंटेंट या ऑयल की क्वालिटी अच्छी करना चाहते हैं, उसमें विटामिन कंटेंट बढ़ाना चाहते हैं, या फिर कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिनरल कंटेंट को बढ़ाना चाहते हैं। कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि इन 2000 मेज का एक हाइब्रिड बनाया गया जिसमें नॉर्मल मेज हाइब्रिड के कंपेयर में जो एमिनो एसिड थे कौन कौन से, लाइसिन और ट्रिप्टोफेन, वो करीब डबल अमाउंट में थे। ऐसे कैसे वीट की एक वैरायटी है एटलस सिक्स सिक्स, इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन होता है। और ऐसे कैसे आयरन फोर्टिफाइड राइस में नॉर्मल राइस के कंपेयर में पाँच गुना ज़्यादा आयरन होता है। तो ये अपन ने बेसिकली क्या कि फूड के अंदर मैक्रो न्यूट्रिएंट माइक्रो न्यूट्रिएंट के कंटेंट को क्या किया और बढ़ाया है, ठीक है। बायोफोर्टिफिकेशन से रिलेटेड एक और पॉइंट है आई ए आर आई, इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि कहाँ है, न्यू दिल्ली में।
अब इन्होंने भी काफ़ी बायोफोर्टिफाइड क्रॉप्स बनाई है, जैसे कि विटामिन ए से भरी हुई कैरेट, स्पिनिच और पंपकिन बनाए, जिसमें विटामिन ए काफ़ी ज़्यादा होता है। मस्टर्ड, टोमेटो, बीटल गार्ड और बथुआ की ऐसी स्पीसीज डेवलप की है, वैरायटी डेवलप की है जिसमें विटामिन सी काफ़ी होता है। ऐसे कैसे स्पिनिच और बथुआ की कुछ ऐसी वैरायटी डेवलप की है जिसमें आयरन और कैल्शियम ज़्यादा होता है। इसी तरह ब्रॉड, लबलब, फ्रेंच गार्डन पी, इनमें प्रोटीन ज़्यादा लगने वाली वैरायटी डेवलप की गई है। तो ये जो तीन मोटिव थे अपने Plant Breeding के, वन बाय वन अपन ने किए हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट लेते हैं SCP, जिसकी फुल फॉर्म है सिंगल सेल प्रोटीन। अब ये होता क्या है पहले वो देखते हैं। बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और फंगाई का बायोमास किसकी तरह यूज करना, प्रोटीन के अल्टरनेट सोर्स की तरह यूज करना, क्या कहलाता है, SCP कहलाता है। इसमें से एक फंगस को छोड़ दे तो बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया कैसे होते हैं, सिंगल सेल के होते हैं। तो प्रोटीन का एक अल्टरनेट सोर्स, अल्टरनेट सोर्स तैयार किया गया, जो किसकी वजह से किया गया, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और फंगाई को कंज्यूम किया जाएगा, उनके बायोमास को कंज्यूम किया जाएगा, ये SCP कहलाएगा। अब क्वेश्चन उठता है कि क्यों इनको कंज्यूम करना है सोर्स ऑफ प्रोटीन की जैसे। पहले से बहुत सारे सोर्स ऑफ प्रोटीन है, जैसे पल्सेज जो है वो सोर्स ऑफ प्रोटीन है, मीट जो है वो सोर्स ऑफ प्रोटीन है, तो उसका कारण देखते हैं। तो वाई SCP रिक्वायर्ड, तो इसका आंसर है कि जो पॉपुलेशन है वो ग्रो करे जा रही है, और अब इस पॉपुलेशन को अपन को एक तो क्या कराना है, रिक्वायर्ड फूड अवेलेबल करवाना है, और फूड कहां से अवेलेबल करवाएंगे, क्रॉप से, और क्रॉप लगाने के लिए लैंड चाहिएगी। फिर अपन को प्रोटीन की रिक्वायरमेंट भी पूरी करवाने के लिए चाहिए, क्योंकि प्रोटीन एक अच्छा न्यूट्रिएंट्स होता है, तो वो भी सबको सप्लाई करवाना है। और प्रोटीन कहां कहां से मिलता है, तो देखो या तो प्रोटीन लेते हैं अपन पल्सेज से, तो पल्सेज से लेंगे तो पल्सेज को ग्रो करवाना पड़ेगा, तो लैंड उतनी नहीं है। जैसे जैसे पॉपुलेशन ग्रो करती जाएगी, जितनी पल्सेज रिक्वायर्ड होगी उतनी क्रॉप लैंड अवेलेबल नहीं होगी। दूसरा सोर्स होता है कि मीट से अवेलेबल करवा दो, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, जिन जानवरों का मीट कंज्यूम किया जाता है उन जानवरों को पहले कुछ खिलाना भी पड़ेगा। तो अगर अपन एक कैलकुलेशन करें कि एक केजी मीट किसी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसे अपन कंज्यूम करते हैं उससे लेनी है, तो उसे कितना खाना खिलाना पड़ेगा, करीब 3 से 10 केजी फॉडर खिलाना पड़ेगा। तो अगेन फॉडर बनाने के लिए लैंड चाहिएगी, वो अपने पास है नहीं, तो इसीलिए अपन SCP का इस्तेमाल करते हैं। तो कौन-कौन से हैं ऐसे बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया जिनका इस्तेमाल किया जाता है? तो बैक्टीरिया में अपनी बुक में दो नाम दे रखे हैं, मिथाइलोफिलस और मिथाइलोट्रोपस। साइनोबैक्टीरिया का एक एग्जाम्पल याद रखना स्पाइरुलिना, और मशरूम जो एक तरह की क्या हो जाएगी, फंगस।
एडवांटेज क्या है इनका एससीपी के इस्तेमाल का? तो पहला, ये बहुत जल्दी रैपिडली ग्रो करती है, ठीक है। दूसरा, सोर्स ऑफ प्रोटीन तो है ही है, साथ में मिनरल, फैट, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन भी अवेलेबल करवाती है। तीसरा, ये कहां कहां ग्रो कर सकती है? वेस्ट वाटर के ऊपर ग्रो कर सकती है। जैसे कि बुक में एक एग्जांपल दे रखा है कि जो पोटैटो प्रोसेसिंग यूनिट होती है उसमें जो पानी बाहर निकलता है जिसमें थोड़ा बहुत स्टार्च होता है, उसके ऊपर भी इनको ग्रो करवाया जा सकता है। मोलासेज, जो शुगर केन से जूस निकालने के बाद जो पीछे बचता है उस पर भी ग्रो करवाया जा सकता है। एनिमल मैन्योर पे भी ग्रो करवाया जा सकता है। इवन सीवेज पे भी ग्रो करवाया जा सकता है। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है कि कचरे पर या जो वेस्ट है उस पर ग्रो कर रहा है और प्रोटीन दे रहा है। तीसरा, सो रिड्यूस एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। चौथा, ये एक अल्टरनेट सोर्स है, alternate source which not required crop land. मतलब क्रॉप पर, क्रॉप लैंड पे तो आप अपनी ट्रेडिशनल खेतीबाड़ी कर ही सकते हैं, उसके अलावा ये अल्टरनेट सोर्स है। ऐसा नहीं है कि इनको क्रॉप लैंड पे ग्रो करवाना पड़ेगा तो फिर ज्यादा फायदा नहीं होता। तो ये एक अल्टरनेट सोर्स है जहां क्रॉप लैंड की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। नेक्स्ट टॉपिक है अपना Tissue Culture. तो Tissue Culture क्या होता है? ये एक तरह की टेक्निक है जिसमें क्या किया जाता है, प्लांट टिश्यू को ग्रो करवाया जाता है, मेंटेन किया जाता है इन अ स्टेराइल ऐसे मीडियम में जहां बैक्टीरिया वगैरह ना हो, आर्टिफिशियल न्यूट्रिशन और आर्टिफिशियल सपोर्ट पे, उसे अपन क्या कहते हैं, Tissue Culture कहते हैं। मतलब अपन क्या करेंगे, एक ऐसा एनवायरनमेंट तैयार करेंगे जो स्टेराइल हो, जहां पर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना हो। फिर अपन किसी प्लांट के किसी भी हिस्से की सेल लेंगे और उसे वहां पर मल्टीप्लाई करवा के ग्रो करवाएंगे, उससे पूरा प्लांट भी बना सकते हैं, ठीक है। ये पूरा प्रोसीजर Tissue Culture कहलाएगा। इसके लिए न्यूट्रिशन अपन खुद देंगे, जो एनवायरनमेंट है वो खुद तैयार करेंगे और एक स्टेरिलाइज एनवायरनमेंट में ऐसा करेंगे, इसे क्या कहते हैं, Tissue Culture. रिक्वायरमेंट क्या क्या है? तो पहली रिक्वायरमेंट है एक्सप्लांट। एक्सप्लांट का क्या मतलब है? आप जिस प्लांट के जिस हिस्से का भी इस्तेमाल Tissue Culture के लिए करेंगे उसे एक्सप्लांट कहते हैं। जैसे कि मान लो मैं किसी प्लांट की रूट का मेरिस्टेम ले रहा हूं तो वो मेरे लिए एक्सप्लांट हो गया। मान लो किसी के प्लांट के पॉलन ग्रेन को यूज कर रहे हैं तो वो एक्सप्लांट हो गया। तो पार्ट ऑफ प्लांट और tissue which is grown in test tube under a sterile condition in special nutrition medium, या बेसिकली अपन ऐसे कहें कि इसका इस्तेमाल किया जाएगा Tissue Culture में, उसे एक्सप्लांट कहते हैं। स्टेरिलाइज, देखो जो प्लांट का पार्ट इस्तेमाल करेंगे जैसे एक्सप्लांट, अगर मान लो उस पर पहले से बैक्टीरिया है तो जब अपन न्यूट्रिशन वगैरह देंगे तो प्लांट ग्रो करे ना करे, उसकी सेल जो है टिश्यू ग्रो करे ना करे, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर जाएंगे, तो अपन को उनको क्लीन करना पड़ेगा। तो इसके लिए सोडियम हाइपोक्लोरेट का इस्तेमाल करते हैं। न्यूट्रिशन मीडियम, उन्हें न्यूट्रिशन भी तो देना होगा जिस एक्सप्लांट को अपन को ग्रो करवाना है, तो उसके लिए sucrose, amino acid, vitamin, auxin, cytokinin, inorganic salt, इन सब का इस्तेमाल किया जाता है और एक न्यूट्रिशन मीडियम तैयार किया जाता है। नेक्स्ट है ऑटोक्लेव, जिसमें जितने भी वेसल्स इस्तेमाल करेंगे Tissue Culture में उन सबको स्टेरिलाइज किया जाएगा।
नेक्स्ट है टोटी पोटेंसी क्या होती है? Totipotency, toti means total, potency मतलब पोटेंशियल। अगर किसी सेल में किसी पूरे ऑर्गेनिज्म बनाने की एबिलिटी है तो उस ऑर्गेनिज्म की वो सेल टोटीपोटेंट कहलाती है। और प्लांट के केस में, प्लांट में ऐसी बहुत सारी सेल होती है जिनमें टोटीपोटेंसी होती है, यही वजह प्लांट पे Tissue Culture बड़े आसानी से किया जा सकता है। तो capacity to generate whole plant from any cell या फिर एक्सप्लांट जिसको अपन इस्तेमाल कर रहे हैं, it's called totipotency. पूरा प्लांट बनाने की एबिलिटी है, इसलिए ये एबिलिटी क्या कहलाती है, टोटीपोटेंसी कहलाती है। ठीक है, तो एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। देखो अपनी बुक में Tissue Culture के बारे में कुछ ज़्यादा दे नहीं रखा, लेकिन फिर भी मैं आपको दो टॉपिक समरी फॉर्म में करवाना चाहता हूँ, एक स्टेप्स ऑफ Tissue Culture और एक टाइप्स। तो देखो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, एक्स प्लांट का सिलेक्शन करेंगे। अभी अपन ने देखा था एक्स प्लांट क्या होता है, जिस पार्ट का इस्तेमाल अपन Tissue Culture में करेंगे उसे एक्स प्लांट कहेंगे। फिर उसका सरफेस स्टेरिलाइजेशन करेंगे सोडियम हाइपोक्लोराइड से। फिर उसे क्या करेंगे, उन सेल्स को या उन टिश्यू को कल्चर मीडियम में इंट्रोड्यूस करेंगे, इसे कहेंगे इनोक्यूलेशन। अब जो कल्चर मीडियम है वो सॉलिड भी हो सकता है, सस्पेंशन भी हो सकता है। लिक्विड होता है तो उसे सस्पेंशन मीडियम कहते हैं। अगर उसमें एगार अगर डाली हो रखी होती है तो सॉलिडिफाई हो जाता है, तो वो सॉलिड मीडियम कल्चर कहलाता है। अब अपन क्या करेंगे, formation of collection of undifferentiated cell. जब अपन एक मीडियम लेंगे, उसमें प्लांट का कोई हिस्सा लेंगे और उसे न्यूट्रिशन देंगे तो धीरे धीरे वो डिवाइड करके एक पूरा सेल का एक क्लस्टर बना देता है। लेकिन ये सारी सेल एक जैसी ही होती है, डिफ्रेंशिएट नहीं होती, अनडिफ्रेंशिएट होती है। इसे क्या कहते हैं, कैलस। फिर इस कैलस में अपन ऑर्गेनोजेनेसिस करवा के सोमेटिक एम्ब्रियो बनाएंगे। ऑर्गेनोजेनेसिस मतलब रूट फॉर्मेशन करवाएंगे, सूट फॉर्मेशन करवाएंगे। रूट फॉर्मेशन को इनिशिएट करना राइजोजेनेसिस कहलाता है और सूट फॉर्मेशन इनिशिएट करना कोलोजेनेसिस कहलाता है। अब रूट फॉर्मेशन करवाने के लिए अपन क्या करेंगे, ऑक्सीन ज़्यादा लेंगे, साइटोकाइनिन कम, और सूट बनाने के लिए ऑक्सीन कम और साइटोकाइनिन ज़्यादा। ये दोनों ही पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर क्या करेंगे, इसकी वजह से छोटे-छोटे प्लांट लाइक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाते हैं जिन्हें कहते हैं प्लांटलेट्स। अब इन प्लांटलेट्स को कमर्शियल फॉर्म में इस्तेमाल करने से पहले हार्डनिंग और एक क्लाइमेटेशन करते हैं। इसमें क्या करते हैं, इन प्लांटलेट्स को सॉइल में ग्रो करवाते हैं और धीरे-धीरे क्या करते हैं, जो फिजिकल फैक्टर होते हैं जैसे टेम्परेचर, ठीक है, वाटर स्ट्रेस हुआ, पैथोजन हुआ, वो धीरे-धीरे एक एक करके उन्हें अवेलेबल करवाते हैं ताकि वो उसे फेस करना सीखे और अब उन्हें अपन कमर्शियल या फिर जो नॉर्मल फार्म लैंड है उसमें ग्रो करवा सकते हैं। तो ये स्टेप होते हैं Tissue Culture के। अब Tissue Culture कितने तरह का होता है, इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो। पहला, एक्सप्लांट कौन सा लिया, अगर एंथर लिया तो उसे एंथर कल्चर कहेंगे, प्रोटोप्लास्ट का इस्तेमाल किया तो Protoplast Culture कहेंगे जो अपने चैप्टर के सबसे लास्ट में। एम्ब्रियो का इस्तेमाल किया तो एम्ब्रियो कल्चर, कोई प्लांट की रूट की सूट की टिप का इस्तेमाल किया तो उसे मेरिस्टेम कल्चर।
दूसरा है Tissue Culture दो तरह के होते हैं, सॉलिड मीडियम कल्चर जो कि सॉलिड मीडियम में किया जाता है, इसे कैलस कल्चर भी कहते हैं, और दूसरा सस्पेंशन कल्चर जो लिक्विड मीडियम में किया जाता है। ठीक है, एप्लीकेशंस देखते हैं Tissue Culture की। तो पहली एप्लीकेशन है माइक्रो प्रोपेगेशन, मतलब एक बहुत ही शॉर्ट टाइम में थाउजेंड ऑफ प्लांट्स प्रोड्यूस करना क्या कहलाता है, माइक्रो प्रोपोगेशन। जैसे मान लो कि एक प्लांट है जिसकी मैंने लीफ की टिप से कुछ सेल निकाली और इन सेल को क्या किया, कल्चर मीडियम में ग्रो करवा के बहुत सारे मैंने प्लांटलेट्स बना दिए, तो बहुत कम टाइम में काफ़ी प्लांटलेट्स बन जाएंगे। मान लो मैंने वन लाख प्लांटलेट्स बना दिए और अब इनको मैं हार्डनिंग के बाद में जब सॉइल में ग्रो करवाऊंगा तो एक साथ एक लाख जो है प्लांट ग्रो करेंगे। तो बहुत कम समय में बहुत ही ज़्यादा प्लांट्स बनाए जा सकते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन से। ईच ऑफ दीज, और क्या खासियत होगी कि ये जितने भी बनेंगे जो ओरिजिनल प्लांट थे उससे मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली क्या होंगे, सेम होंगे। अब ये काम मैं Plant Breeding से करूँ तो काफ़ी टाइम जाएगा और वेरिएशन आ जाएगी, मैं इस केस में नहीं चाहता वेरिएशन हो। यही वजह है माइक्रो प्रोपोगेशन या Tissue Culture से जो ऑब्टेन करते हैं इस टेक्निक से, उसे सोमा क्लोन कहते हैं। दूसरा है वायरस फ्री Plant Production. मान लो एक प्लांट है जिसमें पूरा वायरस लग गया और ये प्लांट बहुत अच्छा था, मैं ऐसा ही बहुत सारे प्लांट और चाहता हूँ। तो देखो अक्सर जो टिप जो होती है, मेरिस्टेम वाला पोर्शन जो होता है वो वायरस के इन्फेक्शन से बचा रहता है, तो मैं वहाँ से सेल निकाल लूँगा और बहुत सारा माइक्रो प्रोपोगेशन या Tissue Culture करवा के बहुत सारे प्लांटलेट्स बना के फिर एक क्लाइमेटेशन करवा के एक साथ ग्रो करवा के वापस उसके नंबर बढ़ा सकता हूँ। तीसरा है culturing meristem of banana, sugar cane और पोटैटो, या फिर ट्रांसजेनिक प्लांट का प्रोडक्शन, या फिर सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन जैसे कि Protoplast Culture. इसका एक एग्जांपल अपनी बुक में दे रखा है कि पोटैटो और टोमेटो का सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन किया और क्या बना, पोमेटो। अनफॉर्चुनेटली उसमें वो दोनों फीचर नहीं थे जो अपन चाहते थे कि कंबाइन हो। अब ये कैसे करते हैं ये अपने चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक होगा जिसे अपन अभी करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक जो कि Tissue Culture की भी लास्ट एप्लीकेशन है, जो है सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन, जिसे Protoplast Culture कहते हैं। तो इसमें क्या किया जाता है, दो प्लांट सेल लेते हैं और पहले उनकी सेल वॉल जो कि मैंने यहाँ ग्रीन कलर से डिनोट की है उसको हटा लेंगे। इसके लिए सेलुलेज एंजाइम का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं, सेल्यूलेज, सेल्यूलोज नहीं, सेल्यूलेज एंजाइम का इस्तेमाल करते हैं। तो उसकी जो सेल वॉल हो जाएगी वो हट जाएगी। इसके बाद जो चीज मिलेगी अपन को उसे प्रोटोप्लास्ट कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रोटोप्लास्ट। पहली सेल का प्रोटोप्लास्ट ए, दूसरी सेल का प्रोटोप्लास्ट बी।
फिर पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल करके इन दोनों को फ्यूज किया जाएगा, तो इनका प्रोटोप्लास्ट जो होगा फ्यूज हो जाएगा। अब उनका न्यूक्लियर फ्यूज किया जाएगा, तो एक और एक सेल बन जाएगी जिसमें दोनों का जेनेटिक कॉम्बिनेशन है न्यूक्लियस का, और एक ही प्रोटोप्लास्ट बन गया। इसे कहेंगे सोमेटिक हाइब्रिड, ठीक है, क्योंकि अपन ने रिप्रोडक्शन नहीं कराया तो ये एक सोमेटिक हाइब्रिड है, ठीक है। अब इस सोमेटिक हाइब्रिड पर केमिकल से अपन वापस सेल वॉल जो होगी वो प्रिपेयर करेंगे और अब इसका Tissue Culture करेंगे, कैलस कल्चर करेंगे, तो अनडिफरेंशिएट एक टिश्यू बनेगा जिसे कैलस कहेंगे। फिर अभी अपन ने देखा आगे Tissue Culture के स्टेप फॉलो करेंगे, उस पर ऑर्गेनोजेनेसिस, रूट का फॉर्मेशन, सूट का फॉर्मेशन, उससे प्लांटलेट्स बनेंगे। फिर इन प्लांटलेट्स को क्या करेंगे, पहले ऐसी कंडीशन में ग्रो कराएंगे जिसमें धीरे धीरे इनको क्या करेंगे, एनवायरमेंटल स्ट्रेस देंगे जिसे हार्डनिंग कहेंगे, और फिर जो हाइब्रिड प्लांट बनेंगे उन प्लांट को अपन कमर्शियल फॉर्म में ग्रो करवा कर क्या करते हैं, जो भी यूज करना होता है वो इस्तेमाल करते हैं। ऐसा ही एक टेस्टिंग की गई, पटेटो और टमेटो दोनों प्लांट का Protoplast Culture कराया गया और जो प्लांट बना उसे पोमेटो कहा गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें वो सारे फीचर्स नहीं थे जो अपन टमाटर और जो आलू है उसके अपन मिक्स करना चाहते थे। तो जो टोमेटो और पटेटो के जो कैरेक्टर अपन मिक्स करना चाहते थे वो पोमेटो में मिक्स नहीं हुए, इसलिए ये इतना यूजफुल नहीं रहा। लेकिन ये एक किसका पोमेटो फॉर्मेशन एक किसका एग्जाम्पल है, Protoplast Culture का है, ठीक है। तो इसके साथ अपना ये चैप्टर और आज का वीडियो दोनों कंप्लीट होते हैं। उम्मीद करूंगा कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.